हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन पेपर, ये क्वेश्चन पेपर जो है क्लास टेंथ वाले बच्चों के लिए है, जो C B S E N C E R T के अंतर्गत पढ़ते हैं, उनके लिए क्वेश्चन सोल्यूशन जो है Tripan study centre ने लाया है। और ये आपके समक्ष एम सी क्यू भी रहेगा, जो हिंदी इंग्लिश दोनों ही माध्यम में रहेंगे। और ये क्वेश्चन देखा जाए तो एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे। Tripan study centre ने उन क्वेश्चनों को उठाया है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो एग्जाम नर डा, डाल सकता है। इस पे हमने एनालाइज करना है, समझना है और हर एक पहलू पर जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करना है। लेकिन आपको पता है कि ये पेपर सोल्यूशन करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और इवन अमल भी करना चाहिए, वो ये है कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो है कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
Today we discussion most important question paper here, class 10 CBSE NCERT social science here. You know that is important question paper here. But next question arrive here, that is the most important for the exam view. Analyze the impact of mining activity on the local environment and the health of the surrounding communities. You know that is important. Analyze the impact of mining activities on the local environment and the health of surrounding community. You know that the hazard of mining on the impact of the mi-, mining on there is the health of the miners and the environment are given below here. First of all here, the dust and anoxic as a fumes inhaled by the miners make them to the vulnerable and pulmonary diseases. You know that is important for the Health effect here or dust and noxious fumes here. And second here, in foundations of fires in the coals mines are a content threat to be a miner. That's important. The fact that a mine is one of the most dangerous jobs. Mining usually has a negative impact on the environment with the productions of a lot of waste. You know that that's important. The mining usually has to negative impact on the environment with the production of a lot of waste. This is dangerous jobs here. And description to be a local flora and fauna and contamination of the local water resources. You know that is a main affected here of flora and fauna. There is a contamination of the local water source and effect by the a local flora and fauna. It could be required to the revolves of massive amount of topsoil leading to the erosion, loss of habitat and pollution. That's important.
यहाँ पर जो हम कर रहे हैं क्वेश्चन पेपर क्लास दसवीं सीबीएसई सोशल साइंस यानी सामाजिक अध्ययन का जो हमारे समक्ष क्वेश्चन आया है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अगला क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्व रखता है और ये क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम व्यू से बोर्ड एग्ज़ाम के अंतर्गत काफ़ी महत्वपूर्ण है। और हमारा क्वेश्चन है कि स्थानीय पर्यावरण और आसपास के समुदाय के स्वास्थ्य पर खनन गतिविधियों के प्रभावों का विश्लेषण करें। देखा जाए तो इसका प्रभाव कुछ कम नहीं होता है। जो खदान खोदने वाले व्यक्ति होते हैं और उनके द्वारा ली जाने वाली धूल और हानिकारक धूल उन्हें जो है फुफ्फुस रोगों के प्रति संवेदनशील बनाता है। यानी देखा जाए तो इनको रिस्पिरेटरी कई तरह के डिसीज हो जाते हैं, क्योंकि आपको पता है वो उसी ही क्षेत्रों में काम कर रहे होते हैं जहाँ पर धूल कण जो है उड़ रहे होते हैं और जिनके कारण उनके नस्तिष्क में जो है नाकों के द्वारा ये फुफ्फुसियों सिरे में जाते हैं और वहाँ पर ये जम से जाते हैं, जिनके कारण उनको कई तरह के जो है श्वास के संबंधी बीमारी हो जाता है। अगर आप भी किसी क्षेत्र में धूल कण वाले काम करते हो या धूल कण में जाते हो तो जनरल सी बात देखना कि आपको भी इसी प्रकार का जो है प्रॉब्लम आएगी। और ये कोई बड़ी बात नहीं, बहुत आम है। देखा जाए तो हमारे देश में धूल कणों से तो हमारा सदैव ही दो चार हाथ होता ही रहता है। चारों तरफ रोडों देखो टूटे हुए रहते हैं, तो उनके धूल कण जो है हमारे नाकों में जाना और देखा जाए तो फेफड़े से संबंधी बीमारी होना एक स्वाभाविक बात है।
एक परीक्षण के अनुसार मैं बता दूँ कि भारत में फेफड़ों से बीमारियों से ग्रस्त होने वाली की संख्या दुनिया में सबसे अधिक है। कारण क्या है कि भारत में आज भी धूल कण जो है मनुष्य के जो है शरीरों में जाते हैं और उनको कई तरह की बीमारियों से जो है ग्रसित कर देते हैं। देखा जाए अगर दूसरे पॉइंट की तरफ नज़र करें तो कोयला खदानों में बाढ़ और आग खनिकों के लिए लगातार खतरा बनी रहती है। देखिए, आपने देखा ही होगा कि भारत में कई क्षेत्रों में कोयला खदानें हैं और वहाँ पर जो कोयला खोदने वाले होते हैं उन्हें कई बार जो है पूरे टनल में जो है पानी भर जाने का खतरा बना रहता है, यानी उसमें बाढ़ आ जाता है। और कई बार ये भी देखने को मिला है कि जो कोयला के खदानें होती हैं उसमें आग भी लग जाती है, जिसके कारण न जाने कितने जो है श्रमिकों की मृत्यु हो जाती है। और भारत में अक्सर ऐसा देखने को मिलता ही रहता है। कभी जो है टनल में काम करने वाले व्यक्ति फंस जाते हैं, कभी उनमें आग लग जाती है, कभी उनको सांस की दिक्कतें आ जाती है। तो इस तरह की समस्या भारत में कंटिन्यू लगी रही है। देखा जाए तो तथ्य यह है कि खनन सबसे खतरनाक नौकरी में से एक है, क्योंकि इसमें देखा जाए जो व्यक्ति खदानों में काम करते हैं सबसे अधिक खतरनाक है। खदानों से आमतौर पर बहुत सारे अपशिष्ट के उत्पादन के साथ पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव भी पड़ता है। अब ये सोचते होंगे कि खदानों से सिर्फ हमें अच्छे मटेरियल्स ही मिलते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। कहते हैं हर चीज़ के साथ कुछ नकारात्मक प्रभाव भी होते हैं, जो कि स्वास्थ्य के साथ साथ जो है हमारे देश के लिए भी सही नहीं होता, हमारे समाज के लिए भी सही नहीं होता है। उसके पश्चात अगले पॉइंट पे अगर आप नज़र दे डालो तो कहते हैं स्थानीय वनस्पति और जीवों में व्यवधान और स्थानीय जल स्रोतों का प्रदूषण एक आम बात है। यानी देखा जाए तो खनन के कारण जो है जो वनस्पति आसपास होते हैं, जो जीव जंतु होते हैं, उन पे भी प्रभाव सामान्य तौर पर देखा जा सकता है। जिस प्रकार आपके शरीर पर प्रभाव पड़ता है इन खननों के, उसी प्रकार उन वनस्पति यानी पेड़ पौधों को भी पड़ता है और जीवों में भी इसी तरह की बीमारी भी आम हो जाती है। और यहाँ तक ये वनस्पति और जीवों को तो नुकसान पहुँचाती ही है, प्लस देखा जाए तो स्थानीय जल स्रोतों को भी काफ़ी प्रदूषित कर देती है। कई क्षेत्रों में नदियाँ बह रही होती है और उन क्षेत्रों में खनन होते हैं, जिनके कारण नदियाँ भी प्रदूषित होती रहती है। इसके लिए भारी मात्रा में ऊपरी मिट्टी को हटाने की आवश्यकता हो सकती है, जिससे कटाव, आवास की हानि और प्रदूषण हो सकती हैं। तो देखा जाए तो भारत में इस तरह की समस्याएँ आम हैं और ये देश के लिए भी चिंता का सबब भी है। लोगों को सावधानी के साथ सरकार को चाहिए कि इसमें जो उनको मदद करें और जितना हो सके खनन जो कार्य हैं उनके लिए जो सरकार काफ़ी संवेदनशील रहे।
इन खतरों से तभी बचा जा सकता है जब हम समझदार रहें, सिस्टमैटिक रूल रेगुलेशन के साथ कार्य किया जाए। क्योंकि जनरल सी बात है, अगर आप किसी टनल में जाते हो और वहाँ पर खदानों में खुदाई होती है तो धूल कण का निकलना एक स्वाभाविक बात है और इससे बीमारी भी होना एक साधारण सी बात रहता है। इवन कि जीव जंतुओं पर भी इसका प्रभाव जो है छूता नहीं रहेगा, जीव जंतुओं पर भी इसका प्रभाव हमें सामान्य तौर पर देखने को मिल सकता है। तो देखा जाए तो ये क्वेश्चन एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है, और समझ के लिए भी ज़रूरी है। अगर आपको बात समझ में आया, अच्छा लगा और चाहते हो कि और भी क्वेश्चन आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो जनरल सी बात है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कर लीजिएगा तभी जो है अगले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और कई वीडियो से आप अनभिज्ञ रह जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर Tripan study centre ने टेंथ क्लास के बच्चों के लिए जो है क्वेश्चन आंसर का जो है एक सिलसिला स्टार्ट कर दिया है, जो एग्जाम व्यू से महत्वपूर्ण रहेंगे और ये पेपर के क्वेश्चन हैं और ये क्वेश्चन एग्जाम में आने हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्वेश्चन बदल सकते हैं लेकिन आंसर इसका यही रहेगा। तो सोचना नहीं है, विचार न करना है। अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव करना है।